हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज BIJLANI फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। दोस्तों आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं एक बहुत ही बड़े लैंड पार्सल का, और स्पेशली ये ओन बाय है एक वन ऑफ द इंडिया के well known celebrity and family से। और ये पार्सल छोटा मोटा नहीं है, ऑलमोस्ट 12 से 20 एकड़ के बीच में ये पार्सल है। टेंटेटिवली जो मैंने फाइंड आउट किया हुआ है वो मैं आपके सामने सारे प्रूफ रखूंगा। और ये पार्सल में ऑलरेडी एक बिल्डिंग भी बना दी है। तो ये सेलिब्रिटी का जो नाम है मैं बताना चाहूँगा, she is the well known celebrity Ekta Kapoor and उनकी फैमिली, जो उनके ब्रदर हैं, डैड हैं जितेंद्र कपूर, उन सबके नाम पे ये पूरा पार्सल है। और ये पार्सल आता है केवले में, जो कि पीसीएमसी का पार्ट है, वेस्ट पुणे का पार्ट है, जो रिसेंटली डेवलप्ड हो रहा है। और ये पार्सल के बारे में अभी हम लोग ज़्यादा जानेंगे और किस तरह से उस एरिया में ओवरऑल डेवलपमेंट हो रहा है और क्यों वेस्ट पुणे बन सकता है एक, मतलब वेस्ट पुणे में स्पेशली किवले किस तरह से एक ओवरऑल एक पॉश एरिया बन सकता है, या जैसे अभी एकता कपूर का इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट आ रहा है और लोढ़ा बेलमांडो जैसी टाउनशिप्स हैं, एक्सप्रेस वे है, तो वाई वेस्ट पुणे और ये specially Kiwale Ravet is getting so much of attention, so much of investment from the Mumbai, वो भी समझने की कोशिश करेंगे। तो मैं आ जाता हूँ विदा टाइम वेस्ट किए एक साइड स्क्रीन पे, ताकि मैं आपको मेन स्क्रीन पे पूरा दिखा सकूँ। तो पहले तो मैं डायरेक्ट ये सात बारह की स्क्रीनशॉट लेके आया हूँ, जो कि ये पूरी फैमिली के नाम पे है। आप देख सकते हैं सारे नंबर्स जैसे मैंने लिखा है, एकता रवि कपूर, रवि कपूर is a Jitendra Kapoor, जिनको आप सब जानते हैं, उनका रियल नेम है रवि कपूर। और ये, ये सारे सात बारह हैं जो एकता जी के नाम पे हैं। उसके बाद जितेंद्र, जितेंद्र जी के नाम पे ये सारे सात बारह हैं। फिर उनके जो ब्रदर हैं तुषार जी के नाम पे ये सारे सात बारह हैं। और एकता कपूर की मॉम जो शोभा रवि कपूर है उनके नाम पे भी एक सात बारह है। तो ये ओवरऑल पूरा फैमिली के नाम पे ये पूरी डिटेल दी हुई है, इतने सारे सात बारह पूरी फैमिली के नाम पे हैं। तो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि कैसे कैसे इनका पार्सल है और कहाँ कहाँ पे। बाकी आप ये देख सकते हैं, और ये पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है, ऐसा कोई मैं आपको अलग से कुछ नहीं दिखा रहा हूँ। All this information is available on public domain. ये सात बारह की वेबसाइट्स पे सारे नाम आपको मिल जाएंगे और जो लेटेस्ट सात बारह के हिसाब से ये सब दिए रहते हैं। तो एग्जैक्टली अभी ये आप देख, आपने देखा कि जितने भी सात बारह हैं एक से लेके छः के बीच में, मतलब सात बारह नंबर टू का ऑब्लिक समथिंग है, वन का है, टू का है, थ्री का है, तो वन टू सिक्स के बीच में ही सारे सात बारह हैं। जो भी लैंड पार्सल है ये कपूर फैमिली का पूरा वन टू लेके सिक्स के बीच में ही है। तो मैंने उसके लिए डीपी मैप भी निकाला जो है किवले का डेवलपमेंट प्लानिंग का मैप। तो हम लोग आ चुके हैं किवले के डेवलपमेंट प्लानिंग मैप पे। तो ये जो आप देख रहे हैं, मैंने जहाँ कंसर रखा है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये पूरा पार्सल ये कपूर फैमिली को बिलोंग करता है या इसका पार्ट बिलोंग करता है। तो ये पूरा जो सर्वे नंबर दिए हैं, ये सर्वे नंबर में ही उनके सात बारह हैं और ये सर्वे नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं। और आप जानना चाहेंगे ये कहाँ पे, तो अभी जहाँ पे मैंने कर्सर रखा है यहाँ से एक्सप्रेसवे स्टार्ट होता है, जो मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे यहाँ से स्टार्ट होता है। और एक्सप्रेसवे स्टार्ट होते ही राइट साइड में इनके ये पूरे पार्सल है। तो आप खुद सोच सकते हैं कि इतने बड़े सेलिब्रिटी एकता कपूर को तो हर कोई फॉलो करता है, she is a very big name in the Bollywood हो या टेलीविजन इंडस्ट्री हो, तो उनका पुणे वेस्ट में इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट है। तो एक क्वेश्चन अराइज होता है, क्या पुणे वेस्ट एक नेक्स्ट लेवल पे जाने वाला है? अभी नवी मुंबई एयरपोर्ट के लिए भी मैंने एक वीडियो डाला था, या अभी इस तरह के इन्वेस्टमेंट जो मैं आपके सामने एक्सप्लोर कर रहा हूँ, तो इससे क्लियरली साबित होता है West Pune is going to be the one of the luxurious posh area of the Pune. और जिस तरह से साउथ मुंबई है उसी तरह से पुणे वेस्ट भी वेस्ट पुणे का एक लग्जरियस एरिया बनने वाला है। या पहले जैसे कोरेगांव पार्क वगैरह कहलाते थे, उस तरह का डेवलपमेंट आपको, उस तरह का इन्वेस्टमेंट, नया इन्वेस्टमेंट आपको इस साइड मिलेगा। क्योंकि अभी एयरपोर्ट भी इस साइड आ रहा है, तो विमान नगर खराड़ी का तो थोड़ा जो चार्म है वो कम होता जा रहा है because of the traffic of Pune. जो मुंबई का क्राउड है वो इतना ट्रैफिक क्रॉस करके विमान नगर खराड़ी कोरेगांव पार्क जाना नहीं चाह रहा है। तो जो क्रीम क्राउड है, they all are looking properties in mid of Lonavala to West Pune. तो ये उसका एक, एक उदाहरण ही है जो आपके सामने अवेलेबल है, जो अभी एकता कपूर जी ने उनकी फैमिली ने इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है। तो ये पूरा डीपी प्लान है। अभी मैं आपको गूगल मैप पे भी लेके चलता हूँ। तो ये हम लोग गूगल मैप पे भी आ गए। तो जैसा कि मैंने डीपी प्लान में बताया, यहाँ से एक्सप्रेसवे स्टार्ट होता है और एक्सप्रेसवे से थोड़ा आगे ही ये पूरा पार्सल है। तो फ्रेंड्स, जैसे आपने डीपी प्लान में देखा सर्वे नंबर वन टू थ्री, तो ये पूरे सर्वे नंबर्स का अगर मैं एरिया काउंट करता हूँ, मैं आपको फिर से एक बार डीपी प्लान में दिखा देता हूँ। तो जैसे मैं ये पूरे सर्वे नंबर का एरिया काउंट करता हूँ तो उसमें ऑलमोस्ट ये बाईस एकड़ का एरिया है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि पूरा उनका रहेगा, हो सकता है कि कुछ पार्ट इनका रहेगा, तो we can tentatively से कि दस पंद्रह या बीस एकड़ भी उनका रह सकता है। क्योंकि इसमें अगर आप डिटेल में जाके देखेंगे, बहुत जगह पे ऐसे वॉल कंपाउंड किया हुआ है, और डिटेल में अगर निकालना चाहें वो भी मैं निकाल सकता हूँ। It's a time consuming process, but अगर कोई व्यूअर रिक्वेस्ट करते हैं कि उनको डिटेल चाहिए कि एकता कपूर एंड फैमिली का डिटेल में कौन एक एक स्क्वायर फीट भी मैं निकाल सकता हूँ, but it again a time consuming process. तो मैंने टेंटेटिवली आपको मार्क करके बता दिया कि कितना एरिया है एकता कपूर एंड फैमिली का, और I can be a wrong और right also, this is something education video, और इसमें आप मुझे करेक्ट भी कर सकते हैं। जो मैंने ये मार्क किया है, ये टोटल छः सर्वे नंबर का एरिया पूरा इतना आता है, बाईस से तेईस एकड़। ये पीछे का एरिया हमने छोड़ दिया है जो कि डीपी डीपी मैप में दिख रहा है, ये जो पर्पल वाला आप देख रहे हैं, या ये गट नंबर सर्वे नंबर नाइन का भी मैंने एरिया पूरा छोड़ दिया है। ये जो आप एल शेप में देख रहे हैं ये भी मैंने छोड़ दिया है। एक टेंटेटिवली रफली जो मैंने डिजाइन किया है तो ऑलमोस्ट बाईस एकड़ का पार्सल आता है।
और एक एक सात बारह हम लोग खोल के देखेंगे, एक एक एरिया चेक करेंगे। It can be a time consuming process, तो हम लोग एग्जैक्ट कंक्लूजन पे भी आ सकते हैं कितना है। उसके लिए अगर रिक्वेस्ट आती है तो मैं और एक वीडियो बना सकता हूँ। तो अभी इस एरिया में अभी इनका ऑलरेडी एक बिल्डिंग बन के रेडी है। ये बिल्डिंग आप देख रहे हैं अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये बिल्डिंग ऑलरेडी इनका बन चुका है, जो कि मैंने इंक्वायरी भी की तो मुझे पता चला कि ये बिल्डिंग पूरी तरह से रेडी है। इसका भी मैं वीडियो अटैच कर दूंगा, जो कि मैं साइकिलिंग करने जाता हूँ तो मैंने विजिट की थी इनकी बिल्डिंग मॉर्निंग में। तो this building is almost ready. और यहाँ पे टेंटेटिवली जो वॉचमैन या जो भी उनके सिक्योरिटी पर्सन वहाँ पे बैठते हैं, what they said, they are they are selling one flat in a range of five to six C R, और हर फ्लोर पे एक ही फ्लैट है। तो ये मुझे इन्फॉर्मेशन फर्स्ट विजिट में मिली, तो जो मैं अपने व्यूअर्स के साथ भी शेयर कर रहा हूँ। तो this is going to be. और ये बिल्डिंग आपको मैं बताऊँ ज़्यादा एरिया में नहीं है, जस्ट थर्टी थाउजेंड स्क्वायर फीट में। आप खुद सोचिए, अभी just thirty thousand square feet में इन्होंने इतना लग्जरियस स्ट्रक्चर बांधा है जिसमें एक एक फ्लैट छः छः करोड़ का बिक रहा है। तो जब ये पूरा दस पंद्रह या बीस एकड़ डेवलप करेंगे तो कितना उनका वैल्यूएशन आएगा या ओवरऑल ये एरिया में क्या क्या होगा। तो ये टोटल आप देखेंगे ये बिल्डिंग जो बना है और hardly thirty thirty five thousand square feet में बना हुआ है, और ये एक्सप्रेसवे है और ये बिल्डिंग है। तो कहने का मतलब ये है कि वेस्ट पुणे में ये एक बहुत प्लस पॉइंट है। बॉलीवुड फ्रेंड्स, जहाँ पे भी बॉलीवुड सेलिब्रिटीज आ जाती है वहाँ पे एक ग्लैमर आ जाता है एरिया का। मतलब एक बार एरिया में ग्लैमर आ गया तो वहाँ के रेट भी बढ़ते हैं और थोड़ा सा जो आम पब्लिक है उस तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड होती है, जो कि नॉर्मली हमने देखा है। तो इस तरह से ये पूरी बिल्डिंग रेडी हो चुकी है, इनकी बिल्डिंग भी रेडी हो चुकी है। और तो ये पूरा एरिया, मतलब अगर मैं पूरे एरिया की बात करूं, स्पेशली लोढ़ा बेलमांडो के बाद तो काफ़ी ही अच्छा एरिया होता जा रहा है ये। और यहाँ पे बैक टू बैक बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, गोदरेज के प्रोजेक्ट हैं, पिरामिल के प्रोजेक्ट हैं, और ये स्टेडियम भी है। तो और अभी एकता कपूर का भी इतना बड़ा पार्सल जो मेरे थ्रू आपको नॉलेज मिला है, this area is going to be the game changer in the Pune real estate market. क्योंकि अभी आपको डिसाइड करना पड़ता है कि एक्चुअली ज़्यादा अच्छा एरिया कहाँ पे डेवलप हो रहा है, जहाँ पे बड़े डीपी रोड्स है या जो एक वेल नोन सेलिब्रिटीज़ का एरिया कौन सा बन सकता है। तो this area can be a home for the celebrities, क्योंकि इतने बड़े बड़े बिल्डर है जैसे लोढ़ा बेलमांडो है, या फिर सिम्बायोसिस का इतना बड़ा कैंपस है, या फिर अभी आ, इसी एरिया के पीछे अगर मैं बात करूं चांदखेड़ वगैरह में, वहाँ पे पंचशील के भी प्रोजेक्ट हैं जहाँ पे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ ने भी लिए हुए हैं। तो वेस्ट पुणे समथिंग की मुंबई की सेलिब्रिटीज़ को भी अट्रैक्ट कर रहा है और यहाँ पे एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट हो रहा है। तो फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ, जो सात बारह नंबर दिए हुए थे ये सारे सात बारह हैं जो पब्लिक डोमेन पे अवेलेबल है, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। तो ये सब ओन बाय हैं एकता कपूर एंड फैमिली के, और उन्होंने ऑलरेडी एक बिल्डिंग भी कंप्लीट किया है जैसा कि मैंने आपको बता दिया। तो फ्रेंड्स, आई होप मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दे पाया हूँ और आपको कुछ इंसाइट मिली है इस वीडियो से। तो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और अपने थॉट शेयर करें कि जो मैंने इन्फॉर्मेशन आपको दी है वो करेक्ट है कि नहीं। तो ओके दोस्तों, time to say bye bye, have a good day, take care.
तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि मैंने अपनी पर्सनल मोबाइल से भी एक वीडियो शूट किया हुआ है जो कि लेटेस्ट बिल्डिंग का है, जो कि बिल्डिंग ऑलरेडी रेडी हो चुकी है एकता कपूर जी की और उनकी फैमिली की। तो कहने का मतलब ये है कि ये तो आपको लेटेस्ट में दिखा पा रहा हूँ, गूगल पे तो थोड़े पुराने विजुअल्स आ रहे थे, तो अभी इस तरह की इनकी बिल्डिंग रेडी है। और जो कि मुझे वहाँ के गार्ड्स ने या जो भी वहाँ पे अवेलेबल है उन्होंने बताया, एक फ्लोर पे एक ही फ्लैट है और ऑलमोस्ट हर फ्लैट की वैल्यू फाइव टू सिक्स ईयर होने वाली है। तो और ये तो उनके हार्डली मतलब एक छोटे से पार्सल में बनाया है, अभी तो उनके पास काफी अच्छा खासा लैंड पार्सल है। तो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि किस तरह से यहाँ पे डेवलपमेंट होता है। तो थैंक यू दोस्तों, bye bye, take care, have a good day, see you again.